हेलो फ्रेंड्स, कैसा है सब लोग? तो फ्रेंड्स, एक और न्यूज़ आपके लिए लेकर आया हूँ। डेली डेली ऐसी ऐसी न्यूज़ आ रही है जिसको पढ़ने के बाद स्टूडेंट का भी दिमाग ख़राब हो रहा है और हम जैसे टीचर का भी दिमाग ख़राब हो रहा है। यार कोई एक फाइनल कुछ अपना करके अपने पास उसको क्यों नहीं रख लेते और फिर उसके बाद धीरे धीरे करके अपना स्टूडेंट के सामने उस चीज़ को देते रहे। रोज़ नई नई चीज़ें, दिन में दो दो नई नई चीज़ें देखने को मिल रही है। अभी BPSC TRE 3.0 का ही मैटर आपका चल रहा था कि भाई मार्च में एग्जाम होगा, अभी तो फॉर्म भी नहीं निकले, कैसे होगा कैसे नहीं होगा। उसके अलावा आप लोगों की तरफ से जो क्वेश्चन पूछे जा रहे थे कि भाई जो आपके ये 2024 वाले सेशन वाले, चाहे आपके डीएलएड वाले कैंडिडेट हो, बीएड वाले कैंडिडेट हो, सीटेट अपेयरिंग वाले कैंडिडेट हो, उन्हीं को लेकर अब की अभी आपका विचार विमर्श चल रहा था। परसों भी मैंने एक वीडियो डाली थी, ठीक है। लेकिन उसके बाद एक और नया <laughs> बम फूटा फोड़ दिया और आज बम फोड़ा है के के पाठक जी ने। मतलब इन्होंने ऐसी इंफॉर्मेशन आज दी है, अब आ, समझ में नहीं आ रहा इस पर बहुत खुशी मनाने की चीज है या एक मतलब आ, ऐसा जो सिस्टम बना हुआ है इस पर दुख जताने की चीज है। चलिए उसके बारे में एक एक करके मैं सभी बात बताऊंगा कि जो के के पाठक जी है, तो के के पाठक जी ने अपने जो आज एक I think college के अंदर ही गए थे और उसके अंदर इन्होंने क्या क्या चीजें आपको बताई है, ठीक है। और के के पाठक जी अगर कोई बात को बोल रहे तो उसको हल्के में मत लेना कि आपकी बीपीएससी थ्री तो छोड़ दो, अब आपकी फोर्थ आने वाली है, उसकी तैयारी कर दो, ठीक है। तो सभी के ऊपर मैं एक एक करके बात कर लेता हूँ, के के पाठक जी के ऊपर बात कर लेता हूँ और उसके बाद जो आपके पॉइंट निकल कर आएंगे इन पॉइंट के ऊपर भी मैं बात कर लेता हूँ, तैयारी कैसे करनी है अपेयरिंग वालों के बारे में, सभी के ऊपर चलिए मैं एक एक करके यहाँ पर शुरुआत कर लेता हूँ, ठीक है। गुड इवनिंग नहीं हो रही है भैया आज, गुड इवनिंग सब निकाली हुई है <laughs> रोज रोज ऐसे फरमान देकर। देखिए सबसे पहले मैं एक आपके सामने छोटी सी इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूँ। देखिए ये आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर न्यूज आई हुई है। पहले इन्होंने कहा था कि हम सप्लीमेंट्री रिजल्ट के ऊपर काम कर रहे हैं, ठीक है, तो बच्चों को लगा सप्लीमेंट्री रिजल्ट आएगा। अभी दो तीन दिन पहले जब मैंने भी वीडियो बनाई थी, जब आपका लेटर जो आया था उसमें कहा गया था सप्लीमेंट्री रिजल्ट नहीं आएगा और जो आपकी ट्री टीआरई 3.0 है उसके अंदर हम वैकेंसी को जोड़ देंगे। उसके बाद बच्चों ने प्रदर्शन करा तो इनकी तरफ से लेटर निकला कि अगर किसी ने प्रदर्शन कुछ करा तो उसके खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी, मतलब उसको सजा दी जाएगी। लेकिन ऐसा क्या हुआ, एक दिन के अंदर ही आपने फिर सप्लीमेंट्री सप्लीमेंट्री रिजल्ट को जारी कर दिया। पहले हा का, फिर ना का, फिर हा कर दिया। यार किसी चीज के ऊपर तो कायम रह जाओ, ठीक है। <laughs> तो भाई ये सप्लीमेंट्री रिजल्ट आया जो कि अभी तक पूरा नहीं है, ठीक है। पर्टिकुलर कुछ कुछ जगह का आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट है, तो आप लोग देख लेना भाई, जो जो बच्चे इसके अंदर अपना आ रहे हैं, सेलेक्ट हो रहे हैं, तो देख लेना इसके अंदर आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आपका दिया हुआ है, ठीक है। तो देखिए कितनी बार फैसले बदले जा रहे हैं, चलो एक बार बदल गया, दो बार बदल लिया, तीन तीन बार फैसला बदल लिया, क्या ही कहने हैं। अब चलिए हम मेन पॉइंट के ऊपर आ जाते हैं और बात करते हैं आपके टीआरई 4 के बारे में, जिसके बारे में अगस्त में कही जा रही है, के के पाठक जी द्वारा कही जा रही है। और टीआरई थर्ड के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन आपको देनी है। और सबसे बड़ा जो आपका सवाल था कि अपेयरिंग वालों का क्या होगा, उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले मैं वीडियो की क्लिप नहीं आपको दिखाऊंगा, सीधा ही इंफॉर्मेशन आपको देता हूं क्योंकि उसका भाव आपको पता होनी चाहिए।
के के पाठक जी है, आप लोग सभी जानते हो, बिहार के सभी लोग इनके बारे में जानते होंगे जो आपके अपर मुख्य सचिव है शिक्षा विभाग के। अब ये एक कॉलेज के अंदर आए हुए थे, कॉलेज के अंदर थे, आई थिंक मुझे एग्जैक्ट ध्यान नहीं आ रहा, शायद किशनगंज के अंदर थे, ठीक है। तो उसके अंदर एक तो गेट पर ही बच्चों ने पूछ लिया कि सर टीआरई थर्ड आ रहा है और हम एपेरिंग वालों का क्या होगा, जो डीएलएड वाले या जो आपके बीएड वाले, इन्होंने कहा टेंशन मत लो, टीआरई थर्ड आपका मार्च के अंदर हो जाएगा और हम अगस्त के अंदर, हम लोग अगस्त के अंदर टीआरई फोर्थ निकाल देंगे, तो क्यों टेंशन ले रहे हो, ठीक है। अब यार कोई कैसे बताए, टेंशन लेने की तो जरूरत है ही, तो टीआरई फोर भी निकाल देंगे हम अगस्त के अंदर, ठीक है, ये वाली बात इन्होंने कही। उसके बाद फिर ये अंदर चले गए, अंदर जाकर फिर एक आपकी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी, सामने स्टूडेंट वगैरह भी बैठे हुए थे, तो क्वेश्चन आंसर का सिलसिला फिर वहां पर शुरू हुआ। फिर इसी बारे में पूछा गया कि सर जो हम मतलब पहले इनसे डिस्कस कर रहे थे बच्चों से ऐसी, उसके बाद फिर ये क्वेश्चन निकला कि सर हमारा क्या होगा, जो आपके डीएलएड वाले कैंडिडेट है वो पूछ रहे थे कि भाई हमारा क्या होगा सर, टीआरई थर्ड के अंदर हमें मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा। इन्होंने कहा क्यों टेंशन लेते हो भाई, अगस्त के अंदर आपका टीआरई फोर आएगा, उसके अंदर आपको मौका दिया जाएगा। और इनके अकॉर्डिंग कही जा रही है कि उसके अंदर भी लगभग एक लाख वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। कितनी? लगभग एक लाख वैकेंसी देखने को मिलेगी। इनके स्टेटमेंट को सुनकर बहुत बढ़िया लगा, दिल खुश हुआ वाकई में, ठीक है, इसमें कोई भी मतलब किसी प्रकार का डाउट नहीं है। बट यहां पर सिर्फ एक चीज को रिटर्न में दे दे, या तो बीपीएससी की जैसे इनके द्वारा कॉन्टैक्ट करके बीपीएससी द्वारा डलवा दे, या अपने खुद के ही डिपार्टमेंट की साइट पर डलवा दे, या कुछ भी सिर्फ एक रिटर्न में दे दे, तो बच्चों को एक तसल्ली मिल जाएगी कि हाँ भाई कुछ रिटर्न में आ गया, ठीक है। हालांकि मैं के के पाठक जी की बात को हल्के में नहीं ले रहा हूँ, लेकिन फिर भी ओरली देने के बावजूद, क्योंकि आपको पता है जो आपका कैलेंडर आया था, बीपीएससी कैलेंडर आया था, अगस्त के अंदर एग्जाम था जो कि आपका टीआरई थर्ड होना था, लेकिन वो अगस्त के अंदर आपका फोर माना जाएगा, थर्ड आपका मार्च के अंदर माना जाएगा। तो जो बात इन्होंने कही है वाकई में दिल खुश है, अच्छी खासी वैकेंसी की बात इन्होंने कही है। इस टाइम पर बिहार के अंदर क्रेडिट लेने की होड़ मची हुई है। ये पार्टी सोचती है मैं ले जाऊं क्योंकि मैंने करा हुआ है, दूसरी पार्टी करी नहीं ये वाला मैंने करा था। तो इस क्रेडिट की होड़ में नो डाउट फायदा तो आपका बच्चों का होने वाला है जो इस टाइम पर वैकेंसी का वेट कर रहे हैं, ठीक है। बट अगर इन्होंने बोला है तो अपने फैसले पर कायम रहना, और जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, पेरिंग के अंदर है, जो पास भी नहीं हो पाएंगे अब, उनके लिए भी आगे एक सुनहरा अवसर आने वाला है जो आपका अगस्त के अंदर एक आपका सुनहरा अवसर देखने को मिलेगा। तो के के पाठक जी ने जो आपकी इंफॉर्मेशन दी है बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन है, बहुत तसल्ली भरी इंफॉर्मेशन है, बट इसका इंप्लीमेंटेशन भी होना चाहिए। और ये वाली स्टेटमेंट को हम लोग भी आज अपने पास सेव कर लेंगे। अगर फ्यूचर में इस प्रकार की बात नहीं हुई तो हम सीधे पाठक जी को ही दिखाएंगे कि सर आपने ऐसा ऐसा कहा था, अब प्लीज हमारी ये वैकेंसी आप लोग निकलवाइए जो आपने इसके अंदर बात कही थी, ठीक है। और पाठक जी जाने जाते अपनी अच्छे कार्यशैली के लिए, ये आप सभी को पता होगी। अब उसके बाद बात कर लेते हैं, कुछ मेन पॉइंट के ऊपर बात कर लेते हैं जो आपके टीआरई थर्ड से भी जुड़े हुए हैं और जो आपके टीआरई फोर्थ भी मैं यहां पर लिख देता हूं, ठीक है। अब थर्ड के साथ साथ फोर्थ का सिलसिला शुरू हो गया, थर्ड का अभी तक नोटिफिकेशन देखने को नहीं मिला, लेकिन फोर्थ की बात चल रही है। <laughs> देखो भाई कमाल की बात देखो, मतलब राजनीति और चुनाव क्या क्या चीजें करवा देती है। जब तक चुनाव नहीं आता जब तक तो कभी वैकेंसी नहीं निकलती, और चुनाव आती है तो भर भर के वैकेंसी आपको देखने को मिलती है।
अब देखें नोटिफिकेशन, ये एक बात लगभग कंफर्म हो गई है कि फरवरी के अंदर यानी इसी महीने के अंदर आपका नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगा। मार्च भी आपका एग्जाम जो है मार्च के अंदर हो जाएगा, क्योंकि मार्च के अंदर ही मान के चलिए लोकसभा की जो आपकी डेट है वो भी आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो लोकसभा डेट आपको देखने को मिल जाएगी, तो मान के चलिए मार्च के अंदर में ही आपका पेपर भी हो जाएगा। ये बात पहले भी लगभग कंफर्म हो चुकी थी और आज जो के के पाठक जी ने कहा है कि जो आपका टीआरई थर्ड मार्च के अंदर होने वाला, उसके बाद अगस्त के अंदर टीआरई फोर्थ हम लोग निकालेंगे। तो अब आप लोगों को तैयारी करनी है किसके अकॉर्डिंग, मार्च के अकॉर्डिंग। परसों भी वीडियो के अंदर मैंने कहा था जब सभी इंफॉर्मेशन आपको दी थी कि अपनी तैयारी अब मार्च के अकॉर्डिंग ही करना, बिल्कुल भी भूल में मत रहना कि नहीं आगे कर लेंगे बाद में देखेंगे, ये सब चीज हो जाएगी, ठीक है। तो ये यहां पर बात होगी आपके टीआरई थर्ड के बारे में, जो आपकी कंफर्म मान के चलिए जो हो चुकी है कि एग्जाम अब आपका मार्च में होगा और नोटिफिकेशन इसी महीने के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। अब उसके बाद क्वेश्चन ये आ रहा है कि चलो ठीक है टीआरई थर्ड आपका मार्च के अंदर हो जाएगा, शामिल कौन कौन होंगे, क्या अपेयरिंग वालों को मौका मिलेगा, और जिनके तीन अटेम्प्ट हो जाएंगे उनका आगे क्या होगा, और इसकी तैयारी कैसे करनी है। तो तैयारी के ऊपर मैं बाद में आपको बताऊंगा कि मैं आप लोगों के लिए यूट्यूब पर क्लास भी अब स्टार्ट करने वाला हूं। आपकी बीपीएससी की क्लास स्टार्ट होने वाली है, उसके माध्यम से आपकी स्टेट की भी तैयारी हो जाएगी जो बच्चे कर रहे हैं, और इसके मैराथन के बारे में मैंने आपको बता दिया। तो इसके बारे में मैं एक एक करके आपको बताऊंगा। पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। अच्छा, जितनी भी आपने आज ये न्यूज सुनी जो के के पाठक जी ने कही, क्या आप उनकी इस न्यूज से खुश हुए या नहीं हुए? एक तसल्ली भरी न्यूज तो है कि यार एटलीस्ट एक बात इतने जिम्मेदार अधिकारी ने बोली है, ऊपर मुख्य सचिव ने बोली है, तो कहीं ना खुशी, कहीं ना कोई खुशी देखने को जरूर मिल रही है, ठीक है। लेकिन खुशी के साथ में कुछ टेंशन भी है यहाँ पर। टेंशन क्या क्या है, देखिए प्रिपरेशन को भी छोड़ते हैं, ठीक है, अगली अगले पेज में बताऊंगा। पहले बात करते हैं कि जिन बच्चों का यहाँ पर पास है, सीटेट वगैरह, उनकी जो क्वालिफिकेशन कंप्लीट है, उनको तो दिक्कत नहीं होने वाली। उनको तो दिक्कत बस ये कि भाई हम इसकी तैयारी एक महीने के अंदर तैयारी कैसे करें, उसका सोल्यूशन भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। टेंशन मत लेना, क्योंकि टीआरई टू हो या फर्स्ट भी हो, इनके अंदर भी बहुत कम टाइम मिला था और टू के अंदर तो वैसे ही कम टाइम मिला था। तो यहां पर जो ऑलरेडी क्वालिफिकेशन जिनके पास है, जिनका सीटेट एस्टेट पास है, उनको सिर्फ ये टेंशन है कि तैयारी कैसे करनी है। लेकिन जो स्टूडेंट यहां पर अपेयरिंग वाले हैं, चाहे जिन्होंने सीटेट का एग्जाम दिया हो, चाहे जिन्होंने एस्टेट का एग्जाम अभी देने वाले हो, ठीक है, जो कि आपका मार्च के अंदर होना है, या फिर आपके जो डीएलएड बीएड वाले जो कैंडिडेट है, जो सेशन 2022 से 24 वाला सेशन है, यानी जो अपेयरिंग वाले कैंडिडेट है, वो क्या इस भर्ती के अंदर शामिल हो पाएंगे। देखिए, अगर मैं के के पाठक जी का पूरा स्टेटमेंट मैंने ध्यान से सुना, दो तीन बार सुना, ठीक है, इनके अकॉर्डिंग ये वाली बात कही जा रही है कि आप टेंशन मत लीजिए, टीआरई थर्ड के अंदर ऐसा नहीं है कि आप लोग इसमें क्या नाम है कि वैकेंसी नहीं आएगी, टीआरई फोर्थ भी आपके लिए आने वाली है। तो इनके अकॉर्डिंग तो ऐसा लग रहा है कि जो आपके अपेयरिंग वाले कैंडिडेट है टीआरई थर्ड के अंदर उनको शायद मौका इस बार ना मिले, ठीक है। हालांकि टीआरई फर्स्ट के अंदर मौका दिया गया था, लेकिन मैं वही बात कह रहा हूं, अगर मान लीजिए मैं अभी वीडियो बना रहा हूं, पता नहीं वीडियो बनाते बनाते नोटिफिकेशन आ जाए कि इनको भी मौका दिया जा रहा है, कुछ पता नहीं भाई बिहार के अंदर कब से क्या हो जाए, कुछ कुछ पता नहीं है। तो अपेयरिंग वाले कैंडिडेट का आपका फरवरी के अंदर नोटिफिकेशन आ जाएगा, उसी के अंदर ये चीज क्लियर हो जाएगी, मौका दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा। अब तो कुछ भी अपनी तरफ से बताना भी बेफुजूली है, ठीक है, क्योंकि कुछ ना कुछ नई इंफॉर्मेशन, नए नए चेंज आते रहते हैं। तो अपेयरिंग वाले कैंडिडेट के सामने ये जरूर समस्या है कि टीआरई थर्ड के अंदर वो बैठेंगे नहीं बैठेंगे। मैं अपनी बताऊं, बैठना चाहिए। अरे अगस्त किसने देखा है, अगस्त में पता नहीं क्या से क्या हो जाए, ठीक है। तो जो भी मौका मिलना चाहिए अपेयरिंग वालों को, टीआरई थर्ड के अंदर अपना मौका मिलना चाहिए। तो मेरे अकॉर्डिंग टीआरई थर्ड के अंदर अपेयरिंग वाले, चाहे जो आपके स्टेट वाले हो, चाहे सीटेट वाले हो, चाहे आपके डीएलएड बीएड वाले अपेयरिंग वाले कैंडिडेट हो, टीआरई थर्ड के अंदर इनको भी मौका मिलना चाहिए, ठीक है। पता चला आगे पता नहीं इतनी सीट ना बचे, एक लाख कह रहे हो, जरूरी थोड़ी इतनी सीट बच जाएगी, क्या पता कम सीट बचे, क्या पता ना भी आए, ठीक है। तो कुछ नहीं कह सकते, हमें भविष्य की नहीं देखनी, हमें इसी की देखने। तो अपेयरिंग वालों को इसके अंदर मौका मिलना चाहिए। और अगर के के पाठक जी से इस वाली बात को आप पहुंचा सके कि सर हमें भी मौका दीजिए, तो उनके सामने रखिए आप लोग इस बात को भी, ठीक है। ये बात होगी आपके अपेयरिंग वालों की। अटेम्प्ट वालों की आपको पता है, ये अटेम्प्ट का सिस्टम ही खत्म कर देना चाहिए कि तीन अटेम्प्ट देंगे, चार अटेम्प्ट देंगे, ठीक है। तो आपकी नियमावली के में जब आई थी, जब इसके ऊपर काफी विवाद हुआ था, डोमिसाइल के ऊपर हुआ था, इसके ऊपर भी आपका वो हुआ था। तो अब देखिए जिनके तीन हो जाएंगे फिर वो कहाँ जाएंगे, फिर अपनी तैयारी करनी छोड़ दे इतने टाइम से जो उन्होंने मेहनत वगैरह करी है, ठीक है। तो इसको भी यार खत्म करवाओ, ठीक है। तो ये बात मैंने आपको बता दी कि जो आपके अपेयरिंग वाले जो आपके कैंडिडेट है, इनके ऊपर अभी भी डाउट बचा हुआ है कि ये क्या शामिल होंगे, क्या ये शामिल नहीं होंगे। लेकिन अगर आप अच्छी तरीके से अपनी बात को मुख्यमंत्री जी तक या के के पाठक जी तक पहुंचाते हो तो मुझे लग रहा है आपको भी इसके अंदर शामिल कर लेंगे, वरना शामिल आपको नहीं करेंगे और कह दिया जाएगा कि भाई अगस्त के अंदर आपकी एक और भर्ती आ रही है, उसके लिए आप लोग यहाँ पर तैयारी करिए, ठीक है। तो रोज नए नए चेंजेस आपको देखने को मिल रहे हैं, लेकिन मेरा ये मानना है कि आपको जो मौका मिलना चाहिए वो अगस्त में नहीं, इसी के अंदर आपको मौका मिलना चाहिए। ना तो मैं कभी इतनी लंबी सोचता, ना ही आपको सलाह दूंगा कि पता नहीं अगस्त में क्या से क्या हो जाए, ठीक है। तो ये बात मैंने आपको बता दी। अब बात करते हैं आपकी इसकी प्रिपरेशन की कि तैयारी कैसे करनी है। जिन लोगों के पास अपनी क्वालिफिकेशन है, चाहे बीएड हो, डीएलएड हो, चाहे सीटेट पास हो, एस्टेट पास हो, या जिनके नहीं भी हो, जो अपेयरिंग वाले कैंडिडेट भी है, उनको भी तैयारी करनी है, ठीक है। अब देखिए उनको तैयारी के लिए क्या करना है, जरा मैं उसके ऊपर एक एक करके आपके सामने यहां पर डिस्कस कर देता हूं, ठीक है। सीटेट का रिजल्ट आपका फरवरी के एंड में आ जाएगा, ठीक है। सीटेट के रिजल्ट की इतनी मतलब अब जो टेंशन नहीं लग रही है जितनी टेंशन एस्टेट वाले की लग रही है, क्योंकि उसका मार्च के अंदर आपका एग्जाम होगा, ठीक है। अदर स्टेट वाले जो कैंडिडेट है वो वो यहाँ पर जनरल कैटेगरी के अंदर आते हैं। ये बिहार के अंदर वैकेंसी निकलती है और यहाँ पर ऑल ओवर इंडिया का कोई भी कैंडिडेट इसके अंदर अप्लाई कर सकता है, लेकिन अदर स्टेट के कैंडिडेट यहाँ पर जनरल कैटेगरी के अंदर आते हैं, ठीक है। अब इसकी तैयारी के ऊपर हम लोग बात कर लेते हैं एक एक करके, ठीक है। उसके बाद मैं आपके क्वेश्चन वीडियो के एंड में ले लूंगा, क्वेश्चन बीच में नहीं ले रहा। देखिए मैंने क्या सोचा है, इस वीडियो को मैं कल बनाने वाला था, मैं थोड़ा सा रुक गया कल किसी वजह से, मैं अपने टीचर के साथ डिस्कशन कर रहा था।
तो लास्ट के एक महीने में आपको क्या क्या चीजें पढ़नी है, क्या चीजें छोड़नी है, कहां पर ज्यादातर आपके क्वेश्चन आए, ये पूरा का पूरा मैंने डिस्कशन करा सभी टीचर्स के साथ। उसका पूरा का पूरा एक पोर्टफोलियो निकाला कि भाई क्या मुझे स्टूडेंट को बताना है। जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, चाहे पेड कोर्स से भी करो, पेड कोर्स वालों को तो खैर टेंशन नहीं, वो तो टीचर्स उनको सभी चीज करा रहे हैं, लेकिन सभी बच्चों को पता होनी चाहिए कि लास्ट के एक महीने के अंदर हमें क्या क्या चीज पढ़नी चाहिए। और ये वाली बात यहाँ पर बेवकूफी वाली बात होगी कि एक महीने के अंदर पढ़ने से सिलेक्शन नहीं होगा। पिछली बार एक महीना ही टाइम दिया था और उसके अंदर बच्चों ने सिलेक्शन लिया था, ठीक है। तो आपके पास भी अब मोटा मोटा एक महीना बचा है, इसके लिए आपको क्या पढ़ना है ये कल वाली वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। और सबसे बढ़िया आपके लिए गुड न्यूज है कि बीपीएससी की भी क्लास अब आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर मिला करेगी। सभी टीचर्स का मैंने टाइम निकलवाया है जो पेड कोर्स चल रहे हैं, क्योंकि आपको पता होगा जो मेरे वाले पेड कोर्स चल रहे हैं उसके अंदर से मैंने सभी टीचर्स का टाइम निकाला है कि भाई कुछ भी हो लेकिन मेरे यूट्यूब चैनल पर एक बड़ी क्लास हर सब्जेक्ट की यहाँ पर होनी चाहिए। तो वो टीचर से मेरा डिस्कशन हो जाएगा जो कल वाली वीडियो के अंदर मैं आपको यहाँ पर बता दूंगा, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा। और जो यहाँ पर चल रहा है मेरा वाला कोर्स आपका चल रहा है, ठीक है, ये मैंने आपका पांच जनवरी तक आपका किया हुआ है, ओ फरवरी तक आपका किया हुआ है, ठीक है। तो जो मेरे वाला कोर्स चल रहा है वो आपका कंप्लीट भी होगा एप्लीकेशन के अंदर, उसकी प्रैक्टिस भी होगी, लेकिन उसके साथ में मुझे जो यहाँ पर यूट्यूब से भी मान लीजिए बच्चा तैयारी कर रहा है उसके लिए भी बताना है। तो कल ये वीडियो आ जाएगी आपकी आठ बजे, आठ बजे कल ये वाली वीडियो आ जाएगी। इसके अंदर मैं सभी चीजें सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आपको बताऊंगा, किस सब्जेक्ट में क्या पढ़ना है, अगर एनसीईआरटी से इस सब्जेक्ट को पढ़ रहे हैं तो कौन कौन से चैप्टर पढ़नी चाहिए, क्या चीजें आपको लास्ट के समय में छोड़नी है, ठीक है। जरूरी यह भी है कि क्या आपको छोड़ना है, दुनिया भर की अब चीजें पढ़ने का समय नहीं रहा, अब हमें तैयारी एक महीने के अकॉर्डिंग करनी है। तो बीपीएससी की क्लास कल मैं आपको इस वीडियो के अंदर बता दूंगा कब से यूट्यूब चैनल पर चलेगी, चाहे पेड वाले बच्चों चाहे यूट्यूब वाले, उसको देखना, ठीक है, आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाली है। और साथ ही इसी से आपका एस्टेट भी कवर हो जाएगा, सिर्फ आपके एक आर्ट ऑफ टीचिंग की, आर्ट ऑफ टीचिंग का एक आपका सब्जेक्ट रहेगा। आर्ट ऑफ टीचिंग की मैंने आपसे कहा हुआ है, इसकी मैं आपके लिए एक मैराथन क्लास रखा दूंगा, रखवा दूंगा, जिसमें आर्ट ऑफ टीचिंग से मैं खुद यूट्यूब पर इस वाले सब्जेक्ट को आपका कवर करवा दूंगा। पूरा हंड्रेड परसेंट नहीं हो सकता, झूठ मैं ऐसा बोलता भी नहीं हूं, लेकिन मैक्सिमम हद तक इस महामैराथन क्लास में मैं आपका कंप्लीट करा दूंगा, ठीक है। तो ये जानकारी मुझे आप आज आपको देनी थी कि बीपीएससी की क्लास भी मैं शुरू करूंगा यूट्यूब चैनल पर, जितना भी टीचर्स टाइम निकालेंगे एक करके, और ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी। टीआरई थर्ड वाले अपनी तैयारी मार्च के अकॉर्डिंग अब कर दो, ठीक है, अब मत बैठे रहो, क्या पता आगे बढ़ जाएगी, आगे कहां बढ़ जाएगी। अगस्त में तो के के पाठक जी ने कह दिया टीआरई फोर्थ आपका आएगा, तो आगे कितनी बढ़वाओगे, ठीक है। तो मार्च के हिसाब से अपनी तैयारी करना शुरू कर दो। तैयारी के बारे में कल डिटेल में पूरी वीडियो आ जाएगी, क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, किस सब्जेक्ट को कहां कहां से कवर करना है, वो सब मैं आपको बता दूंगा। अब आपके पास समय बहुत कम बचा है, और जो यहां पर एक बड़ा क्वेश्चन मार्क बना हुआ है अपेयरिंग वाले कैंडिडेट को लेकर, चाहे सीटेट हो, एसटेट हो, चाहे आपका डीएलएड हो या चाहे आपका बीएड हो, तो अपेयरिंग वाले जो कैंडिडेट को लेकर सस्पेंस बना हुआ है, ये तो भैया आपका नोटिफिकेशन आने के बाद ही आपका क्लियर हो पाएगा, ठीक है। तो इसको जल्दी से यहाँ पर क्लियर कर दे, और अपेयरिंग वालों को भी इसके अंदर आपका शामिल करना चाहिए, इनको भी इसके अंदर अपना मौका मिलना चाहिए, और ये अटेम्प्ट अटेम्प्ट का चक्कर यहाँ पर खत्म करना चाहिए, ठीक है। तो देखिए जितनी बात मैंने आपको बताई थी, भाई सुपर टेट बैच के आप लोग पूछ रहे हो, मेरे भाई पहले इसके ऊपर ध्यान दे लो, सभी इसके अंदर लिए योग्य बन सकते हैं। अगर मान लीजिए आपने Hindi, English, mathematics, reasoning cover करी तो दूसरे पेपर की तो आप अपने आप तैयारी कर सकते हो, उसको बाद में देख लेंगे। जो चीज हमारे सामने उसको तो देखो। अभी इस वीडियो के बाद मैं आपको डी ट्रिपल एस बी के बारे में बताऊंगा, जिसका आज आपका डिटेल नोटिफिकेशन आ गया, यानी आठ तारीख से आपके फॉर्म भरे जा रहे हैं। आपके पास दो दो मौके हैं जो सामने है, पहले इनकी तो तैयारी करो, जो चीजें अभी है नहीं उसके बारे में रुक जाओ, पहले जो जो चीज सामने है उसकी तैयारी आप लोग यहाँ पर करिए, ठीक है। तो ये चीज मुझे आज की वीडियो में एक एक करके आपको बतानी थी, ठीक है। हाँ, ऐप पर मैं करंट अफेयर कराऊंगा, ठीक है। जो एप्लीकेशन पर मेरी क्लास चलेगी वो करंट अफेयर की चलेगी, बाकी सभी टीचर्स अपना एक एक करके आपको पढ़ा रहे हैं। करंट अफेयर में इसलिए रुका हुआ था, हम लोग अगस्त के हिसाब से तैयारी करवा रहे थे कि भाई जो करंट अफेयर होती है लास्ट जो पांच छह महीने होते हैं वो मैक्सिमम करंट अफेयर आती है, लेकिन अब तो मार्च में आ गया, तो अब एप्लीकेशन पर मैं भी आपको करंट अफेयर यहाँ पर कराऊंगा जो एप्लीकेशन पर क्लास चलेगी, ठीक है। और टीचर से मैंने अपना टाइम निकलवा लिया है ताकि यूट्यूब पर भी आपके प्रैक्टिस सेशन स्टार्ट करा दी जाए। कल मैं आपको टाइम यहाँ पर बता दूंगा ताकि आप लोग बच्चों को भी यहाँ पर इससे बेनिफिट यहाँ पर देखने को मिल जाए, ठीक है। और आपका कोर्स के लिए टेंशन फ्री रहना कि आपका कोर्स कैसे कंप्लीट होगा, कैसे रिवीजन होगी, वो हमारी पूरी जिम्मेदारी है। चाहे उसमें एनसीईआरटी पढ़ाना हो, एससीईआरटी पढ़ाना हो, किस हिसाब से पढ़ाना है, वो सब हम लोग यहाँ पर आपको करा देंगे, ठीक है। चलिए भाई, एक एक करके सभी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बता दी। और प्लीज के के पाठक जी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज जो आपने कहा है कि अगस्त के अंदर हम एक और भर्ती निकालेंगे एक लाख, प्लीज आप उस एक लाख को जरूर निकलवाइए, ठीक है। बहुत यहाँ पर बेरोजगार बच्चे को आपको दुआएं लगेगी, <laughs> ठीक है। तो इस वाले काम को आप जरूर कराइए। इलेक्शन के चक्कर में कुल मिला के फायदा जो है बच्चों को मिलना चाहिए, ये सबसे महत्वपूर्ण यहाँ पर बात है, चाहे कुछ भी हो, ठीक है। और के के पाठक जी तो लगे ही पड़े शिक्षा व्यवस्था को साफ सुथरी करने में, तो सर प्लीज आपसे यही रिक्वेस्ट है कि अगस्त में जरूर निकालना, और टीआरई थर्ड के अंदर जो आप इसको निकलवा रहे हो तो अपेयरिंग वालों को भी आप मौका दे देना, ठीक है। बाकी कोई भी नई इन्फॉर्मेशन आएगी मैं नहीं दूंगा जल्दी जल्दी, ठीक है। रोज कई कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन निकालते रहते हैं, एक दिन में दो दिन इन्फॉर्मेशन, तीन तीन इन्फॉर्मेशन निकालते हैं, तो भाई मैं रोज रोज नहीं देता इन्फॉर्मेशन। जब भी कोई मेन आती है, कुछ इंपॉर्टेंट आती है, तभी मैं इन्फॉर्मेशन देता हूँ, रोज रोज मैं नहीं दूंगा। हाँ, मैं कल आपको ये जरूर बताऊंगा कि आपको तैयारी कैसे करनी है, कल आठ बजे आपको बताऊंगा कि आपको तैयारी कैसे करनी है, आठ बजे बताऊंगा क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, एनसीईआरटी में से कौन सी चीजें कवर करनी है, इसके बारे में कल आपको बताऊंगा। अब आप लोगों के पास दो ऑप्शन है, या तो अब ये सोचते रह जाओ हमारा होगा अपेयरिंग के अंदर या नहीं होगा, या हमारा टीआरई थर्ड मार्च में होगा या नहीं होगा, दुनिया भर की न्यूज दे, देखना शुरू कर दो। एक तो आप ये वाले कैंडिडेट हो, एक दूसरे वो कैंडिडेट है कि अब जो होगा बाद में देखा जाएगा, हम तो तैयारी करना स्टार्ट कर देते हैं मार्च के अकॉर्डिंग, और बाकी चीजों को आप साइड में कर दो। आप में से दो तरीके के स्टूडेंट हो, अपना मन बना लो कि पहले किसके अंदर हो, रोज डेली यही न्यूज देखनी है, कब वैकेंसी आ रही है, क्या नोटिफिकेशन आ रहा है, कौन सी चीज आ गई, या तो वो वाले स्टूडेंट या दूसरे जो अपनी पढ़ाई के अंदर अपना लग गए, या वो वाले स्टूडेंट आप लोग बनना चाहते हो, तो आप लोग इसमें से फैसला ले, ले लीजिए कैसा आपको बनना है। कुछ आपके सवाल है तो जल्दी से पूछिए, मैं उसका आंसर फिर आपको यहाँ पर दूंगा, ठीक है। ठीक है भाई, सर ये कोर्स लूंगा तो अगस्त के लिए अलग से नहीं लूंगा कोर्स, गरीब हूँ। अच्छा <laughs> ठीक है परवीन कुमार मेरे भाई, चलो मैं आपको बताता हूँ, चलो मैं आपको कहता हूँ, जो स्टूडेंट मार्च के अंदर इस वाले कोर्स को ले रहे हैं, ठीक है, मार्च के अंदर जो स्टूडेंट इस वाले कोर्स को ले रहे हैं, अगस्त के अंदर जब आपकी भर्ती होगी या अगस्त के बाद भी आपका मान लीजिए सितंबर में भी होती है, तब तक आपका एक कोर्स रहेगा, ठीक है, यानी उसके बाद भी आपको वाला कोर्स तब तक ये आपका फ्री ही रहेगा, यानी जो आपका अगस्त में एग्जाम होगा, ठीक है। और बताओ भाई, ऐसे ऐसे स्टेटमेंट देता हूँ, मुझे पता है तुम में से अमीर कौन है यार, अमीर होता तो यार तैयारी कर रहे होते, सभी गरीब घर के बच्चे हैं, ठीक है, सभी मिडिल क्लास फैमिली से आते हैं, तभी तो तैयारी कर रहे हैं। तो ये बात कहने की है ही नहीं कि सर हम गरीब घर के बच्चे हैं, ठीक है, तो आप लोग गरीब हो भी, ठीक है, तो ये बा, ये बात तो मुझे पता है, हम लोग भी इसी चीज से निकल कर आए हैं। तो अगस्त तक मान लीजिए जो इस वाले बैच को लेता है, मार्च वाले बैच को लेता है, तो उसके बाद अगस्त में भी जो आपका आपकी भर्ती आएगी, पेपर होगा, तो ये बैच तभी तक आपका चलेगा। और मान लीजिए कुछ भी नई चीज अपडेट आती है तो इस वाले बैच के अंदर वो भी आपको अपडेट मिल जाएगी। और बताओ, ये भी मैंने आप लोगों के लिए कर दिया, ठीक है। और पूछिए क्या सवाल आपका, जल्दी से पूछिए, ठीक है, ठीक है, जल्दी जल्दी पूछिए भाई। ओनली मॉक टेस्ट नहीं मिलेगा, मॉक टेस्ट इसी के अंदर आपको मिलेंगे, ठीक है। इस बार हम ज्यादा मॉक टेस्ट आपको दे देंगे। यूपी के बारे में आ, माधव मैं आपको किसी और दिन बताऊंगा, एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन आने, आने के बाद, क्योंकि हवा में तीर चलाना कुछ भी सही नहीं रहता, ठीक है। और पूछे जल्दी भाई आपका, सभी भर सकते हो भाई, सभी भर दो इसके अंदर, आपने जो जितने भी लोग हैं सभी इसके अंदर भर दो, ठीक है। सीटेट आंसर की भाई, जो आपकी सीटेट आंसर की है ना, मैंने लिखा है कहीं पर, सीटेट आंसर की आपकी मतलब आने वाली है हफ्ते भर के अंदर आपको देखने को मिल जाएगी, ठीक है। पूछो पूछो जल्दी से, ठीक है। ठीक है भाई, एपरिंग वालों को मैंने आपको बता दिया, एपरिंग वालों के ऊपर अभी कुछ भी नहीं कह सकते, बड़ा क्वेश्चन मार्क बना हुआ है। रिक्वेस्ट कर लेना कि सर हमको भी शामिल मिल जाए, क्योंकि इतनी लंबी नहीं सोचनी चाहिए अगस्त की, ठीक है। चलिए, जितनी इन्फॉर्मेशन आज की वीडियो के अंदर देनी थी वो मैंने आपको दे दी। अब इसके बाद मुझे एक डी ट्रिपल एस बी की इन्फॉर्मेशन देनी है, वहां पर भी आपके लिए वैकेंसी चाहिए, उसको भी देख लीजिए। दो वैकेंसी इस टाइम पर आपके सामने, तैयारी कर लो बढ़िया तरीके से, ठीक है, क्योंकि यही चीजें कॉमन होती है जो आप लोग यहाँ पर पढ़ रहे हो, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आएगी वो आपको दूंगा, और कल मिलूंगा आप लोगों से आठ बजे इस स्ट्रेटेजी के साथ कि बीपीएससी की तैयारी आपको क्या कैसे करनी है, इसको जरूर आप लोग देखना। और मेरी रिक्वेस्ट है, दूसरे वाले स्टूडेंट आप बनना जो आप सारी चीजों को इग्नोर करके अपनी पढ़ाई पर अपना ध्यान लगाएगा, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, मिलता हूँ आप लोगों से कल आठ बजे। Thank you.